नमस्कार, हरियाणा के मुख्य समाचारों के 25 खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले आप हरियाणा के किस ज़िले से समाचार को देख रहे हैं, अपने ज़िले का नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। गैंगरेप में वकील समेत तीन को 20 साल कैद। सोनीपत के राय क्षेत्र में रोहतक की महिला से हुए सामूहिक रेप के मामले में फास्ट ट्रैक कोर्ट ने वकील और उसके दो साथियों को 20-20 साल की सजा सुनाई, साथ ही तीनों पर 80-80 हजार रुपए जुर्माना भी लगाया। महिला अपने बेटे के खिलाफ कोर्ट में चल रहे मामले में कागजात लेने वकील के पास आई थी। पद्मश्री वीरेंद्र की मांग दरकिनार, खेल निदेशक बोले, पुरानी नीति के अनुसार न नौकरी मिलेगी न अवार्ड राशि। हरियाणा सरकार ने अर्जुन अवार्ड व पद्मश्री वीरेंद्र सिंह उर्फ़ गूँगा पहलवान को खेल नीति 2016-17 के तहत नौकरी और अवार्ड राशि देने की मांग पर हाथ खड़े कर दिए हैं। मांग को लेकर सोमवार को पहलवान ने खेल विभाग के निदेशक से मुलाकात की। उनकी मांग पर निदेशक का रवैया उदासीन रहा। अब पहलवान ने मांग न माने जाने पर दिल्ली पीएम आवास पर धरना देने की चेतावनी दी है। पत्नी के हत्यारे को सात साल की सजा, शादी के एक साल बाद गले में फंदा लगाकर की थी हत्या। सिरसा के एडिशनल सेशन जज चंद्रहास की अदालत ने पत्नी के हत्यारे को सात साल की सजा सुनाई है। साथ ही पाँच हज़ार रुपए का जुर्माना लगाया है। जुर्माना अदा न करने पर दोषी को एक माह अतिरिक्त सजा भुगतनी पड़ेगी। बहादुरगढ़ फैक्ट्री में लगी भीषण आग, दमकल की तीन गाड़ियों ने एक घंटे में पाया काबू। दिल्ली से सटे हरियाणा के औद्योगिक क्षेत्र बहादुरगढ़ की एक फुटवियर फैक्ट्री में सोमवार को भीषण आग लग गई। काले धुएँ का गुब्बारा उठता देख कर्मचारियों ने इसकी सूचना दमकल विभाग को दी। सूचना के बाद मौके पर पहुँची तीन गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। इस बीच कंपनी में अफरा तफरी का माहौल बन गया। हालाँकि नुकसान का अभी तक पता नहीं चल पाया है। नई बाइक चलाने के शौक ने बनाया चोर, चोरी की चार बाइकों के साथ तीन आरोपी गिरफ़्तार। करनाल की anti auto vehicle theft team ने तीन वाहन चोरों को गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार आरोपियों के कब्जे से चोरी की चार मोटरसाइकिल बरामद की। पकड़े गए आरोपी नई बाइक चलाने के शौक में चोर बन गए। पुलिस ने आरोपियों को कोर्ट में पेश किया। हरियाणा में डेंटल सर्जन भर्ती घोटाला, एचपीएससी कार्यालय में विजिलेंस जाँच। हरियाणा में हुए डेंटल सर्जन भर्ती घोटाले की जाँच कर रही स्टेट विजिलेंस ब्यूरो ने सोमवार शाम सात बजे के बाद भी एचपीएससी के कार्यालय में जाँच जारी रखी। विजिलेंस ने एचपीएससी के चेयरमैन आलोक वर्मा और सचिव से भी बातचीत की। विजिलेंस एचसीएस अनिल नागर, नवीन और अश्विनी शर्मा को कार्यालय के प्रथम तल पर बने उसके कार्यालय में ले गई, जहाँ पर विजिलेंस ने घंटों सर्च की। विजिलेंस ने रिकॉर्ड की सूची सचिव को सौंपी। टीम दोपहर तीन बजे कार्यालय में पहुँची थी।
बेअदबी के आरोपी को संगत ने धुना। फतेहाबाद के रतिया के गुरुद्वारा दशमेश साहिब में बीती रात को एक सिरफिरे व्यक्ति की कारस्तानी पर खूब हंगामा हुआ। बाद में बेअदबी में गुस्साए संगत ने उसके साथ मारपीट भी की। मामले में दो वीडियो वायरल हुए हैं, जिसमें एक आरोपी गुरु महाराज के थड़ा साहिब पर बैठकर लोगों से बहसबाजी कर रहा है। दूसरे वीडियो में संगत उसे मारपीट कर गुरुद्वारे से बाहर निकाल रही है। पुलिस ने बेअदबी के आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। हरियाणा डेंटल सर्जन भर्ती घोटाला, हुड्डा ने एचपीएससी चेयरमैन को ठहराया दोषी। कांग्रेस विधायक दल के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सोमवार को डेंटल सर्जन भर्ती घोटाले में सरकार पर हमला बोला और इसकी जाँच सीबीआई से करवाने की मांग की है। हुड्डा ने कहा कि पेपर चेयरमैन के सुपरविजन में होता है, चेयरमैन तो वैसे का वैसे ही बैठा है, इसलिए हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन को सरकार बर्खास्त करे। रेवाड़ी में दो दुकानें जलकर खाक, शॉर्ट सर्किट से 50 लाख का नुकसान। रेवाड़ी जिले के कोसली कस्बा में रविवार को देर रात क्रॉकरी की दो दुकानों में भीषण आग लग गई। दोनों दुकानें साथ साथ बनी हुई थीं। चार घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद दमकल की सात गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। दोनों व्यापारियों को करीब 50 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। चावल में तेजी, किसानों के लिए खुशी। सात साल बाद बासमती का रेट चार हजार प्रति क्विंटल पहुँचने के आसार। हरियाणा में पैदा होने वाली मुच्छल बासमती यानी 1401 और 1121 के रेटों में पिछले तीन दिनों से तेजी आई है। यह रेट सात साल बाद किसानों को मिल रहा है। इससे पहले 2014-15 में किसानों को यह भाव मिला था। ऐसे में सात साल बाद बासमती चार हजार रुपये प्रति क्विंटल के पास पहुँच गया है। बाजार में चावल का भाव पिछले सप्ताह सात हजार क्विंटल था, जो कि शुक्रवार को बहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुँच गया है। ऐसे में तीन कृषि कानून की वापसी के बाद बासमती के रेट में उछाल आना किसानों के लिए दोहरी खुशी की बात है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव में पहली बार 48 कोस के 75 तीर्थों पर नजर आएँगे सांस्कृतिक झरोखे। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2021 में पहली बार कुरुक्षेत्र के साथ साथ 48 कोस के पाँच जिलों में 75 तीर्थ स्थलों पर हरियाणवी संस्कृति के झरोखों को देखने का अवसर मिलेगा। इन तीर्थों पर कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की तरफ से पहली बार सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन करने का खाका तैयार किया गया है। इस खाके के अनुसार हरियाणा कला एवं सांस्कृतिक कार्य विभाग तथा हरियाणा कला परिषद के संयुक्त तत्वाधान में सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी जाएगी। अहम पहल यह है कि हरियाणा पवेलियन पुरुषोत्तमपुरा बाग में भी 50 लोक कलाकार हरियाणवी लोक कला के रंग बिखेरने का काम करेंगे। हल्की बरसात के बाद हरियाणा सहित उत्तर भारत में चलेगी शीतलहर, जाने मौसम विभाग की भविष्यवाणी। मौसम विभाग के मुताबिक हल्की बरसात के बाद ही हरियाणा व उत्तर भारत के विभिन्न हिस्सों में सर्दी बढ़ेगी। अभी तक प्रदूषण के स्तर बढ़ने के कारण सर्दी का ज्यादा एहसास नहीं हो पाया। पिछले 24 घंटों के दौरान राजस्थान के जयपुर, अजमेर तथा उत्तर प्रदेश में अलीगढ़, बरेली, हरदोई, लखनऊ, कानपुर, उरई, झांसी तथा वाराणसी में हल्की बरसात की गतिविधियाँ देखी गई हैं। बीएसएफ अधिकारी को दहेज में मिले 11 लाख रुपए, फिर उन्होंने जो किया जान कर रह जाएँगे हैरान।
राजपूत धर्मशाला में बीएसएफ अधिकारी संजीव की शादी समारोह के तहत लग्न समारोह का आयोजन किया गया था। इस दौरान लड़की पक्ष द्वारा संजीव के परिजनों को 11 लाख रुपए की नगद राशि बतौर दहेज दी जा रही थी। तभी समाज की रूढ़िवादी सोच को ठेंगा दिखाते हुए संजीव ने दहेज की राशि लेने से स्पष्ट इनकार कर दिया तथा उस राशि को लौटा दिया। लाल सिंह तंवर व दीपा तंवर ने कहा कि दहेज न केवल सामाजिक बुराई है, बल्कि समाज के लिए एक अभिशाप भी है। इसलिए हमें इस सोच को त्याग कर दहेज न लेने की सोच को सोच तक सीमित न रखते हुए एक विचारधारा बनानी होगी। हरियाणा में कृषि के अलावा कई क्षेत्रों में निवेश करेगा इसराइल, सीएम मनोहर से मिले राजदूत गिलोन। भारत में इसराइल के राजदूत नाओर गिलोन ने हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल से मुलाकात की। उन्होंने कृषि क्षेत्र में हरियाणा के साथ अपने मौजूदा निवेश समझौतों के अलावा अनुसंधान, शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाओं, एयरोनॉटिक्स क्षेत्रों में और मजबूती व सहयोग की संभावनाओं पर चर्चा की। किसान आंदोलन को लेकर भाजपा राष्ट्रीय महामंत्री विनोद तावड़े ने दिया बड़ा बयान। कृषि कानूनों को लेकर प्रधानमंत्री मोदी के फैसले से किसान खुश हैं और जो आंदोलन जीवी हैं, वह आंदोलन खत्म नहीं होने की बात कह रहे हैं। जिस मांग के लिए किसान संगठन आंदोलनरत थे, वह पूरी हो गई। इसके बावजूद आंदोलन करना दुर्भाग्यपूर्ण है। हरियाणा भाजपा प्रभारी और राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने सोमवार को पार्टी मुख्यालय में यह बात कही। राष्ट्रीय महासचिव बनने के बाद चंडीगढ़ पहुँचे विनोद तावड़े का प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ व सांसद रतन लाल कटारिया सहित अन्य पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। दुष्यंत चौटाला की उम्मीद, लोकसभा में कानून रद्द होने पर अपने घरों को लौटेंगे किसान। यमुनानगर के एक गाँव में शादी समारोह में पहुँचे हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला का कहना है कि 29 November को लोकसभा में तीनों कृषि बिलों को रद्द करने के बाद किसान वापस लौट जाएँगे और सेलिब्रेट करेंगे। मीडिया से बातचीत करते हुए डिप्टी सीएम ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि लोकसभा में कृषि बिल रद्द होने के बाद किसान अपने अपने घरों को लौट जाएँगे। सीएम मनोहर का बड़ा बयान, आंदोलन चालू रखने का अब किसानों को नैतिक अधिकार नहीं। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने किसान आंदोलन के जारी रहने पर बड़ा बयान दिया है। सीएम मनोहर ने कहा कि किसानों की मुख्य मांग कृषि कानूनों को रद्द करना था, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मान लिया है। ऐसे में अब किसानों को नैतिक अधिकार नहीं है कि वे आंदोलन को चालू रखें। उन्होंने कहा कि यदि किसानों ने अब भी आंदोलन चालू रखा है तो यह सवाल उनसे पूछा जाना चाहिए। सीएम मनोहर लाल रविवार को यमुनानगर पहुँचे थे। पैंतीस हजार रुपए लेकर करवाते थे भ्रूण लिंग जांच, चार आरोपी गिरफ्तार। स्वास्थ्य विभाग सोनीपत व रोहतक की टीम ने भ्रूण लिंग जांच करवाने की फिराक में घूम रहे चार दलालों को काबू किया है, जो भ्रूण लिंग जांच का धंधा करते थे। पैंतीस हजार रुपए के हिसाब से लिंग की जांच की जा रही थी। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने चार दलालों को कब्जे में लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। सिविल थाना पुलिस ने स्वास्थ्य विभाग की टीम के बयान पर मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। कुरुक्षेत्र में पूर्व मंत्री अशोक अरोड़ा के साथ धक्का मुक्की, ड्राइवर को भी पीटा।
जिंदल सिटी के साथ लगती ज़मीन पर पैदा हुए विवाद सोमवार को एक बार फिर गर्मा गया। सोमवार की दोपहर जब जिंदल सिटी के साथ लगती ज़मीन पर भू मालिकों ने मिट्टी डालने की कार्रवाई शुरू की तो एक बार फिर विरोध के स्वर उठ खड़े हुए। इस मौके पर पूर्व मंत्री अशोक अरोड़ा भी पहुँचे। विवाद इस कदर बढ़ा कि गहमा गहमी के बीच कुछ लोगों ने अशोक अरोड़ा के ड्राइवर को पीटना शुरू कर दिया और अशोक अरोड़ा से भी धक्का मुक्की की। मिठाई की दुकान पर सीएम फ्लाइंग का छापा, बर्फ़ी और रसगुल्लों में मरी पड़ी थी मक्खियाँ। सीएम फ्लाइंग की टीम ने खाद्य सुरक्षा अधिकारी कैथल व पुलिस बल के साथ कैथल के बालाजी कॉलोनी में चल रही एक मिठाई की दुकान पर छापेमारी की। छापेमारी से दुकानदारों में हड़कंप मच गया। छापेमारी के दौरान पाया गया कि फैक्ट्री को सोनू नाम का यह युवक चला रहा था। टीम ने उसे लाइसेंस दिखाने के लिए कहा तो उसके पास कोई लाइसेंस नहीं था। टीम के अधिकारियों ने जब फैक्ट्री की जाँच की तो वहाँ पर बर्फ़ी व रसगुल्ले बनाने वाले सामान में मक्खियाँ मरी पड़ी थीं। हरियाणा में आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफ़र। हरियाणा सरकार ने तुरंत प्रभाव से तीन आईएएस अधिकारियों के स्थानांतरण व नियुक्ति आदेश जारी किए हैं। सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम के महानिदेशक और authority for citizen resources informational depository के मुख्य कार्यकारी अधिकारी विकास गुप्ता को उनके वर्तमान कार्यभार के अलावा नागरिक उड्डयन विभाग के सलाहकार एवं सचिव का अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है। शैलजा बोली, सात सालों में इतनी भर्तियाँ नहीं हुई जितने भर्ती घोटाले हुए। हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने कहा कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन व हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन भर्ती घोटालों का अड्डा बन गया है। यह पूर्णतः स्पष्ट हो गया है कि ये दोनों कमीशन निष्पक्ष भर्ती करने में पूरी तरह से नकारा है और सत्ता में उच्च पदों पर बैठे लोग इन भर्ती घोटालों में सीधे रूप से शामिल हैं।